सभी शिक्षकों का बहुत बहुत स्वागत है। हम अब School Readiness के अगले चरण में प्रवेश करने वाले हैं और सोमवार से हमारा शिक्षण चक्र एक नए कलेवर में होगा, एक नए तरीके से शिक्षण प्रक्रिया को संचालित किया जाएगा। चूंकि वार्षिक शिक्षण योजना में हमारी चीजें दी गई हैं और ये बताया गया है, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि 2023-24 में वार्षिक शिक्षण उद्देश्य किस तरीके से दिए गए हैं। तो वार्षिक शिक्षण उद्देश्यों को अगर आप ढंग से देखें तो हमें निपुण सूची से शिक्षण योजनाएं, कार्यपुस्तिकाएं और पाठ्यपुस्तकें पूरी तरीके से संरेखित करनी है, उसी के अनुसार शिक्षण करना है। तो अब अगला चरण जो हमारा आएगा, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि नौ से बारह, नौ, यहाँ पर नौ से बारह सप्ताह की बात है। फिर हमें तेरहवें सप्ताह में साप्ताहिक पुनरावृत्ति करनी है। चौदह से सत्रह सप्ताह में हमें फिर से बच्चों को कहानी और पाठ्य योजनाओं के आधार पर पढ़ाया जाना है और अठारह से, अठारह से बीस सप्ताह में कुछ अगले स्तर पर यानी थोड़ा कठिन स्तर का बच्चों को शिक्षण कार्य कराना होगा। इक्कीसवें सप्ताह में हम फिर से पुनरावृत्ति करेंगे और बाईस से पच्चीस सप्ताह में हम बच्चों को अगले यानी जो बारह से, अ, हमारा आ, आगे के पाठ बारह से अठारह हैं उनका हम शिक्षण कार्य प्रारंभ करेंगे। तो अभी फिलहाल हम नौ से बारह पर हैं, क्योंकि हमें नौवें सप्ताह की शिक्षण योजना देखनी है, नौवें सप्ताह से बारह सप्ताह तक की शिक्षण योजना देखनी है। तो ऐसे में हमें School Readiness पे कार्य करना है और इसके लिए कालांश वन में हमें कहानी, चित्र, चित्र कहानी, चार्ट और उसके संबंध में लेखन कार्य कराना है या उसके बारे में चर्चा करनी है, मौखिक भाषा कौशल का विकास करना है, कार्य पुस्तिका पर कार्य वर्ण, अक्षर और मात्राओं की पहचान करानी है। याद रखना है इस दौरान केवल बच्चों को सात वर्ण और एक मात्रा का ज्ञान कराया जाना है, बिग बुक पर कार्य करना है और रेमेडियल शिक्षण कार्य करना है। तो ये कार्य कैसे होगा, किस तरीके से दिन की शिक्षण योजना का संचालन किया जाएगा, इसके लिए आपको यहां पर देखना है कि साप्ताहिक शिक्षण चक्र का प्रत्येक दिवस का कालांश कैसे चलेगा। यानी ये साप्ताहिक शिक्षण कार्य है जो प्रत्येक दिन की शिक्षण योजना को अलग-अलग तरीके से बताने का प्रयास करता है। इसमें बताया गया है कि किस तरीके से हम एक दिन की शिक्षण व्यवस्था चलाएंगे। तो यहाँ पर देखिए, साप्ताहिक शिक्षण चक्र के माध्यम से पूरे एकेडमिक वर्ष में किसी सप्ताह के छह दिनों में किस तरीके की कार्य योजना क्रियान्वित की जाएगी, इस बात पर आपको जानकारी मिलेगी। तो यहां पर ध्यान रखना है, सप्ताह के छह दिवसों में कार्य योजना होगी। सप्ताह के किसी भी दिन की कार्य योजना को तीन भागों में बांटा गया है, यानी हर दिन के आपके एक, दो, तीन कालांश होंगे और इन एक, दो, तीन कालांशों के आधार पर आप शिक्षण योजनाओं को देखेंगे। तो छह दिनों के शिक्षण चक्र को स्पष्टता से अगर आप देखें तो आपको देखना है कि शुरुआत के चार दिनों में हमें नई दक्षता का शिक्षण करना है, यानी नई दक्षता हमें चार दिनों में सिखानी है। पांचवें दिन दक्षता की पुनरावृत्ति होनी है और छठवें दिन हमें उन दक्षताओं के आकलन को ध्यान देना है। इसके आधार पर, आकलन के आधार पर अगले सप्ताह के तीसरे कालांश में प्रतिदिन, यहाँ पे ध्यान देखना ये सप्ताह के शुरुआत के चार दिनों की बात है, हमें अगले सप्ताह से आकलन के आधार पर तीसरे कालांश में प्रतिदिन रेमेडियल शिक्षण कार्य करना है। ये बात आपको याद रखनी है, यानी रेमेडियल शिक्षण कार्य हमें प्रतिदिन तीसरे कालांश में करना होगा, इस बात को आपको समझना है। अब सप्ताह के किसी भी दिन की कार्य योजना कैसी रहेगी, तो पहले दिन की कार्य योजना के विषय में ये चक्र हमारा बताता है। इसको अगर आप ढंग से देखें तो यहाँ पर हमें पूरी बात समझ में आती है कि साप्ताहिक शिक्षण चक्र कैसे चलेगा। तो साप्ताहिक शिक्षण कार्य के दिवस में पहले दिन हमें क्या करना है, दूसरे दिन हमको क्या करना है, यहाँ पर हमारे ये दिन दिए गए हैं, इनके आधार पर आपको शिक्षण कार्य करना है। और इसके तहत क्या है कि हम किसी भी दक्षता का शिक्षण करेंगे जिसमें पहले सप्ताह में, तो यहाँ पर आप ये देखिए कि ये हमारा पहला कालांश है, ये हमारा दूसरा कालांश है, ये हमारा तीसरा कालांश है। यानी पहले कालांश में हम सहायक शिक्षण सामग्री का प्रयोग करेंगे, पाठ्य पुस्तक का प्रयोग करेंगे और मौखिक भाषा के विकास पर कार्य करेंगे। दूसरे में हम कार्य पुस्तिका से डिकोडिंग कराने की कोशिश करेंगे, बच्चों को ये समझाने की कोशिश करेंगे कि बच्चा जो पढ़ा है उसे वो समझ पा रहा है कि नहीं समझ पा रहा है। और तीसरे में हम बिग बुक का पठन करेंगे, पठन अभ्यास कराएंगे और रेमेडियल कार्य करेंगे, यानी जो बच्चे अभी इस चीज को पूरा नहीं कर पाए हैं उस चीज को पूरा करने का प्रयास करेंगे। हमें जो चार दिन, एक से लेके चार दिन ये काम करना है। पांचवें दिन के लिए हमारा पुनरावृत्ति कार्य होगा, जिसमें मौखिक भाषा विकास की गतिविधि को देखेंगे हम। जो मौखिक भाषा विकास की गतिविधि है वो ऐसे ही चलेगी। साप्ताहिक पुनरावृत्ति करेंगे कि बच्चे को जो सिखाया गया है वो आया कि नहीं आया, और जो चीज उसे नहीं आई है उस दिन हम उसे रेमेडियल शिक्षण के लिए देखेंगे। अब हम मौखिक भाषा विकास की गतिविधियां फिर आयोजित करेंगे आकलन और रेमेडियल कार्य में। यहां पर हम बच्चे को मात्र पहले चार पांच दिवसों में पढ़ाई गई बातों का रिवीजन कराएंगे। उसके बाद हम बच्चे के लिए मौखिक भाषा विकास का आकलन करेंगे इस दिवस में, और जैसा भी हमारे सामने परिणाम होगा उसके हिसाब से तीसरे कालांश में 20 मिनट का रेमेडियल शिक्षण कार्य संचालित किया जाएगा। तो इस तरीके से हर दिन की आपकी रूपरेखा यहाँ पर दी गई है। ये चार्ट भी आपको ये चीज समझने में मदद करेगा कि हम पहले दिन कैसे क्या करेंगे। तो पहले दिन हमारा क्या होगा, हम पहले दिन बच्चों के साथ भावात्मक गतिविधि से जुड़ाव रखेंगे। दूसरे दिन के पहले समय में हम क्या करेंगे, बच्चों को चित्र चार्ट देंगे। चित्र चार्ट के बाद फिर तीसरे दिन हम फिर चित्र चार्ट देंगे, उस पर कहानी पर चर्चा करेंगे। चौथे दिन फिर से हम भावात्मक जुड़ाव रखेंगे बच्चों से। पांचवें दिन हम बच्चे को कहानी सुनाएंगे और छठे दिन हम बच्चे को कविता पोस्टर पर कार्य कराएंगे। तो इस तरीके से ये हमारा पहले दिन का कार्य होगा, ये हमारा पहला दिन हो जाएगा, ये हमारा दूसरा दिन हो जाएगा, ये तीसरा दिन और ये चौथा दिन। ये हमारे कालांश इस हिसाब से चलेंगे। आपको ये बात समझ लेनी है। पहले दिन हमें ये करना है, दूसरे दिन हमें ये करना है, हमें ये काम करना है, चौथे दिन हमें ये काम करना है, पांचवें दिन ये करना है, छठे दिन ये करना है। ये पहले कालांश की बात है। दूसरे कालांश के 40 मिनट में हम क्या करेंगे, तो दूसरे कालांश के 40 मिनट में हम बच्चे की School Readiness की गतिविधियों के अनुसार उसका शिक्षण कार्य देखेंगे, साप्ताहिक पुनरावृत्ति करेंगे और आकलन करने की कोशिश करेंगे। तीसरे दिन हम क्या करेंगे, तीसरे कालांश में हम क्या करेंगे, तीसरे कालांश में हम बिग बुक से पठन कराएंगे शुरुआत के चार दिनों में। जब बिग बुक से पठन हमारा हो जाएगा तो उसके बाद हम उसको पठन अभ्यास कराएंगे, फिर लोकोग्राफिक पठन कराएंगे और ये स्वतंत्र पठन कराएंगे और यहाँ पर हम रेमेडियल शिक्षण कार्य हर दिन संचालित करेंगे। तो इस तरीके से साप्ताहिक कार्य योजना के तहत आपको बच्चे को अपनी योजनाएं विकसित करते हुए बच्चे को दक्षता प्राप्त करानी है। मिलते हैं अगले वीडियो में।